जय हिंद, स्वागत है आप लोगों का India Ebook के IGNOU के मास्टर डिग्री क्लासेस पे, जहाँ पे आप लोगों के लिए MA Political Science first year का चारों पेपर का क्लास चल रहा है। कुछ ही दिनों से मतलब का क्लास बंद था ड्यू टू अनअवॉइडेबल रीजंस। तो एग्ज़ाम भी आ रहा है, इसी महीने में एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा। तो आज से हमारा क्लास कंटिन्यू करेंगे। अभी हम लोग जो हमारा पेपर नंबर फोर है MPS zero zero four Comparative Politics Issues and Trends, इसका पहला यूनिट शुरू करेंगे। इस पहला यूनिट का नाम है Comparative Politics, इसका Nature, Significance and Evolution. और हमारा जो बुक बहुत देर हो गया है, हालाँकि वो भी रिलीज़ होगा और उसका भी पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा आप लोगों को। और आप लोग जो इस अगस्त महीने में अटेम्प्ट दे रहे हैं, शायद आप लोगों के लिए जो हार्ड कॉपी है वो अवेलेबल ना हो, मतलब इंडिया के सब जगह अवेलेबल करवाना भी तो टफ है। तो ऐसे मतलब पीडीएफ आप लोग खरीद सकते हैं और ज़्यादा कॉस्ट नहीं रहेगा, बहुत कम होगा और उससे अपना काम चला सकते हैं। और जो फ्री हमारा जो past six attempt question paper है, इसका भी लिंक इस वीडियो में दिया गया है। और साथ ही साथ इस स्लाइड का क्लास जो है इसका भी नोट्स है, पीडीएफ नोट्स आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए आज का कक्षा का शुरुआत करते हैं। तो यूनिट है Comparative Politics Nature Significance and Evolution. तो उसका नेचर क्या है, उसका महत्व क्या है Comparative Politics का, और उसका Evolution कैसे हुआ, इसके बारे में हम जानकारी लेंगे। एक्चुअली Comparative Politics क्यों आता है पता है? तो मतलब ए I R जो आपका MPS zero zero two paper था इंटरनेशनल रिलेशन, इसका एक्सटेंडेड पार्ट कह सकते हैं आप। मतलब Comparative Politics हर जो वर्ल्ड में जैसा बहुत सारा पूरा वर्ल्ड का हो सकता है Comparative Politics कैसा चल रहा है, या फिर एशिया का, या फिर साउथ ईस्ट एशिया का, ऐसे मतलब कंपैरिजन करते हैं, मतलब वही कंपैरिजन करना ही है। तो पहले हम इस यूनिट में देखेंगे इंट्रोडक्शन, फिर हम देखेंगे what is Comparative Politics and its Evolution, फिर हम देखेंगे कंपैरेटिव मेथड, फिर देखेंगे कंटेम्पोरेरी सिग्निफिकेंस। तो समकालीन महत्व क्या है इस Comparative Politics का, इसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो छोटा सा है, कंटिन्यू करें। और कक्षा शुरू होने से पहले आप लोग अपना पेन पेपर और नोट्स, IGNOU का बुक्स जो भी कलेक्ट करना है कर लीजिए। और आखिर में हर यूनिट का आखिर में हम लोग IGNOU का जो जैसा एक्सरसाइज करते हैं ऐसे इसमें भी करेंगे, और पास जो सिक्स अटेम्प्ट है उसका भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आशा करता हूँ आप लोग पेन पेपर लेके रेडी हो गए हैं। तो शुरुआत करते हैं इंट्रोडक्शन।
Among the several fields or sub-disciplines into the political science is divided, comparative politics is the only one which carries a methodological instead of a substantive level. तो कोई भी क्षेत्र या विषय में जिनमें राजनीति विज्ञान मतलब पॉलिटिकल साइंस विभाजित है, उसमें तुलनात्मक राजनीति मतलब Comparative Politics एकमात्र ऐसा है जो एक वास्तविक लेवल के बजाय एक मेथोडोलॉजी है, पद्धति है, तुलनात्मक पद्धति कह सकते हैं इसको। The content and boundaries of comparative politics are poorly defined, partly because the field is an ambiguous compound of method and subject areas. As some of the scholars have argued that comparative politics has a messy center. अधिक मतलब कुछ जो मतलब विद्वान है, जो स्कॉलर है, उन लोगों ने राजनीति को तुलनामूलक कंपैरेटिव राजनीति को एक गंदा केंद्र बताया है, messy centre. This is because it focuses on comparison and the comparative method as a method of political inquiry. तो ये उन लोगों ने ऐसा क्यों कहा? ऐसा इसलिए कहा कि ये तुलना और तुलनामूलक पद्धति जो है राजनीतिक जांच की एक विधि के रूप में पर केंद्रित है। मतलब एक विधि मतलब एक कानून के तरह मतलब कह सकते हैं केंद्रित है। While all analysis involves some degree of comparison without which an individual phenomenon cannot be understood, comparative politics teaches us how to do so. It attempts to instill into this exercise scientific rigor and technique. ये इस मतलब वैज्ञानिक कठोर कठोरता और तकनीक को स्थापित करने का प्रयास करता है। कौन? Comparative politics. While comparative government existed as a sub-discipline for a long time, comparative politics is a relatively new field dating from the post-Second World War period. जबकि क्या हुआ बाद की अवधि में, जब मतलब वर्ल्ड वार पीरियड था उसके बाद से ही कंपैरेटिव गवर्नमेंट का डिसिप्लिन का शुरुआत हुआ। It is field the it is a field that difficult to define. ये जो फील्ड है Comparative Politics का, ये बहुत मतलब टफ है डिफाइन करना इसको। Has undergone many changes and had reach a plateau by the 1980s, beyond which it come It could not move. But in recent years it has again attracted a growing interest due to the emergence of new areas such as comparative public policy. तो अभी हालांकि रिसेंट दिनों में इसका मतलब बहुत इम्पैक्ट देखा जाता है, ग्रोइंग इंटरेस्ट हुआ है due to emergence of comparative public policy. तो अगला जो है what is comparative politics and इसका Evolution कैसे हुआ। Broadly the goals of comparative politics is to encompass the major political similarities and differences. तो बड़े आकार में अगर Comparative Politics कहा जाए तो क्या है, एक Comparative Politics का मेन गोल जो है वो पॉलिटिकल जो सिमिलरिटीज एंड डिफरेंसेस है बिटवीन द कंट्रीज उसको जांच करना, उसको कंपेयर करना। जैसे पकड़ लीजिए हमारा भारत का और पाकिस्तान के बीच में आप कंपेयर कर रहे हैं तो उसमें जो सिमिलरिटीज़ क्या क्या है पाकिस्तान और हमारा इंडिया का पॉलिटिक्स में और डिफरेंसेस क्या क्या है, उसका ही स्टडी को Comparative Politics कहा जाता है। लेकिन ऐसा मतलब दो कंट्री का कंपेयर नहीं होता है Comparative Politics में, हम ज़्यादा से ज़्यादा मतलब पूरा रीजन का होता है, जैसे South East Asia, SAARC countries, Asia, Asia Pacific, उसके बाद जैसे एशिया कॉन्टिनेंट पूरा वर्ल्ड, ठीक है। The task is to develop some perspective on the mixture of constants and variability which characterized the world's government and the context in which they operate. While the term comparative government is quite old, जो comparative government है ये वाला टर्म बहुत पुराना है। The term comparative politics as mentioned above is relatively new. Comparative मतलब comparative government जो टर्म है वो बहुत पुराना है, लेकिन जो Comparative Politics है ये उससे नया टर्म है। Comparative Politics had and continues to have boundary problems with international relations. देखा तो Comparative Politics क्या है, जो बाउंड्री प्रॉब्लम है इंटरनेशनल रिलेशंस का वही प्रेजेंट करता है, पुराना वाला और जो चल रहा है नया वाला सभी। This is because there is a common ground between them. The former often studies countries as enclosed within a world capitalist system. Comparative Politics also studies areas insensibly. A major difference is that while area studies experts can provide a great deal of data which explains immediate events, long-term and underlying deeper trends require analytical and theoretical tools which only comparative politics can provide.
फिर हम देखते हैं the shift which took place from comparative government to politics thus can be traced to two changes in the immediate post war period. जो शिफ्ट है कंपैरेटिव गवर्नमेंट से Comparative Politics के तरफ, उसका शिफ्ट का जो चेंज है वो मतलब रीज़न को हम लोग दो कारणों में मतलब ट्रेस कर सकते हैं जो इमीडिएट पोस्ट वार के बाद हुआ है। तो पहला जो है वो है developments internal to the discipline of political science and second the broadening of imperial field to include the new states which arose out of decolonization. तो डेवलपमेंट हुआ है, पहला जो चेंजेस है वह क्या है, development of internal to the discipline of political science. तो पॉलिटिकल साइंस का डेवलपमेंट हुआ है इंटरनल डिसिप्लिन का, वो एक कारण है। और दूसरा कारण है जो पहले जो मतलब पूरा वर्ल्ड ही मतलब कॉलोनाइज था, तो आशा करता हूँ आप लोगों को पता होगा। तो उसके बाद जब डीकोलोनाइजेशन हुआ उसके वजह से जैसे इंडिया नया से एक कंट्री निकला, पहला मतलब पहले तो ब्रिटिश का कॉलोनी, उसके बाद अफ्रीका में भी ऐसा हुआ। तो डीकोलोनाइजेशन के लिए ही ऐसा मतलब Comparative Politics के तरफ हम लोग बढ़े, ठीक है। In the late nineteen fifties political science has affected by the behavioural revolution which had already affected anthropology and sociology. तो 1950 में पॉलिटिकल साइंस जो है राजनीति विज्ञान, वो बिहेवियरल रिवोल्यूशन हुआ इसके अंदर। बिहेवियर मतलब उसका सोचने का तरीका, मतलब सब कुछ बिहेवियर चेंज हो गया इसका, और वो भी एंथ्रोपोलॉजी और सोशियोलॉजी के ऊपर इफेक्ट किया। This created a desire for greater scientific rigor and a multidisciplinary approach. The emergence of the third world further stimulated a whole new approach to the explanation of differences between politics and society in rich and poor countries, the development and modernization theme. तो आप लोग शायद सुने हैं तृतीय विश्व का देश होता है कुछ, जैसे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के कहा जाता है, उसका भी इमरजेंस हुआ। थर्ड वर्ल्ड कंट्री वो है, मतलब इंडिया तो थर्ड वर्ल्ड कंट्री नहीं है, बांग्लादेश थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, आप लोगों को पता होगा आशा करता हूँ। तो थर्ड वर्ल्ड कंट्री ऐसा बहुत सारा थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, उसका भी इमरजेंस हुआ, बहुत सारा थर्ड वर्ल्ड। एक्चुअली पहले कॉलोनी था, तो जब डीकोलोनाइजेशन हुआ तो सब तो मतलब छोटा-छोटा मतलब देश उभर उभरा, तो सभी देश तो तभी मतलब इंडिया भी तो ऐसा मतलब अच्छा इकोनॉमिकली साउंड नहीं था पहले, जब इंडिपेंडेंस मिला, कोई इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ, ठीक है।
और ऐसे पूरा वर्ल्ड में ही ऐसा हो रहा था, इसलिए थर्ड वर्ल्ड कंट्री बहुत ज़्यादा था उस टाइम पे। तो थर्ड वर्ल्ड कंट्री का इमरजेंस के कारण भी जो बहुत सारा पुअर कंट्री निकले, उसके वजह से ही Comparative Politics का ज़रूरत था। It led to the use of two frameworks in Comparative Politics. दो फ्रेमवर्क को लेड किया इसके कारण। तो पहला जो है वो है the system approach and structural functional analysis. System approach और structural function analysis. The notion of the system was taken from the biological and physical sciences, where the human body or any machine was visualized as a system hit with subsystem, organs or parts, which had boundaries, but which were closely interrelated and overlapped. Human society was therefore made up of various systems, political system, economic system, etc., each of which performed specialized functions. Concepts such as multi-party system, federalism, parliamentary and presidential system were the product of comparative observation of Western governments over a long period of time. तो जो मल्टी पार्टी सिस्टम जो भारत में है, बहुत सारा पॉलिटिकल पार्टी है, फिर फेडरलिज्म, फेडरलिज्म मतलब यूनियन में अलग गवर्नमेंट है और हर जो छोटा छोटा स्टेट है उसमें अलग स्टेट गवर्नमेंट, तो फेडरलिज्म कहते हैं इसको। फिर पार्लियामेंट्री सिस्टम, जो पार्लियामेंट लेजिस्लेचर लॉ बनाता है, तो उसके बाद प्रेसिडेंशियल सिस्टम जो है, जो जैसे कि अमेरिका में होता है, भारत में एक्चुअली पार्लियामेंट्री सिस्टम ही है, अमेरिका में प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, अमेरिका मतलब यूएसए। तो ये जो प्रोडक्ट है ये मतलब कंपैरेटिव ऑब्जर्वेशन जो हुआ वेस्टर्न गवर्नमेंट का, उसके वजह से ही आया है। फिर अगला है comparative method. Scholars are not agreed on the comparative method, its nature and scope. तो जो बहुत सारे विद्वान जो है वो लोगों ने मतलब कंपैरेटिव जो मेथड है उसको एग्री नहीं किया, इसका नेचर एंड स्कोप को मध्य रखते हुए। Some of them like Anne Einstein argue that the term does not properly designate a specific method, but rather a special focus on cross-societal, institutional, or macro-societal aspects of the societies and social analysis. Others like Arndt Lijphart hold that it is definitely a method, not just a convenient term vaguely symbolizing the focus of one research, one's research interest. तो आर्नल्ड लिचपार्ट ने कहा ये एक मेथड ही है, but it can be defined as one of the basic method.
The others being experimental, statistical and case study methods of establishing general propositions. तो कंपैरेटिव मेथड जो है वो एक मेथड है, और भी जो अदर मेथड है और वो सब है। बेसिक मेथड क्या क्या है? Experimental method, statistical method and case study method for establishing general propositions. The comparative method is best understood if briefly compared with experimental, statistical and case study method. तो कंपैरेटिव मेथड जो है वो समझने के लिए सबसे पहले हमें कंपेयर करना पड़ेगा experimental, statistical and case study method के साथ इस मेथड का। The experimental method is used to understand the relationship between two variables in a controlled situation. दो वेरिएबल, वेरिएबल, वेरिएबल वो चीज़ होता है जो मतलब चेंज होता रहता है। जैसे कि आप पकड़ लीजिए, आप और आ, आ, आप लोगों के घर पे इलेक्ट्रिक मीटर है, तो जो बिजली आप जलाते हैं वो मीटर में उठता है कितना यूनिट आपने जलाया। उसके अलावा और एक चार्ज रहता है, मीटर का फिक्स चार्ज रहता है आपका इलेक्ट्रिसिटी का। तो फिक्स चार्ज जो है वो फिक्स्ड है, वेरिएबल नहीं है। और जो यूनिट आप जलाते हैं वो जितना जलाते हैं वो वेरी करता है, तो इसे वेरिएबल कहते हैं। तो ऐसे दो वेरिएबल के ऊपर एक्सपेरिमेंटल मेथड डिपेंड करता है। Since such experiments are not possible in political science, an alternative is the statistical method. तो एक्सपेरिमेंट मेथड जो है वो सभी मत, मतलब चीज़ में मतलब लगा नहीं पाएंगे हम लोग, तो इसलिए इसका ऑल्टरनेटिव है स्टैटिस्टिकल मेथड। जैसे पकड़ लीजिए किसी चीज़ का हम एक्सपेरिमेंट नहीं कर पा रहे, तो उसका मतलब स्टेटिस्टिक देखेंगे, तो डाटा देखेंगे, क्या क्या डाटा से हम लोग कंपेयर करके निकालेंगे, उसको स्टेटिस्टिकल मेथड कहा जाता है। Which entitles the conceptual mathematical manipulation of empirical data in order to discover controlled relationships among variables. जो वेरिएबल्स है उनके बीच का जो रिलेशन है उनको हम निकालेंगे। जो मैथमेटिकल डाटा जो है जिसे हम स्टेटिस्टिकल मेथड कहते हैं, उस मेथड के अंदर हम मैथमेटिकल डाटा को चेक करके कंपेयर करके हम वो निकालेंगे, ठीक है। फिर है it handles the problems of control by means of partial correlations और cross tabulations, that is by dividing the sample into a number of different groups. जो सैंपल क्या है, जो डाटा है उसको सैंपल कहा जाता है। For example on the basis of age, income, education etcetera, इसे मतलब सैंपल लेंगे। जैसे पकड़िए भारत में मतलब इतना आदमी है, टोटल पॉपुलेशन इतना करोड़ है, तो हमें मतलब निकालना है कितना लोग वोट डालते हैं। तो हम लोग क्या किसका बेसिस निकालेंगे, क्या एज के बेसिस में हम, हम ढूंढेंगे एटीन ईयर्स के अबाव कौन कौन सा लोग है, कितने लोग हैं। फिर और एक पकड़ लीजिए, और एक डाटा हम देखेंगे भारत का हर आदमी का पर कैपिटा इनकम कितना है, उसको निकालने के लिए हम इनकम बेसिस धरेंगे, पकड़ेंगे किस व्यक्ति का कितना इनकम है उसके ऊपर। एडुकेशन में हम एडुकेशन को बेसिस पकड़े के टेबल बनाएँगे, फिर हम निकालेंगे जो कंपेयर करेंगे जो कितना परसेंटेज एडुकेशन एडुकेटेड है भारत में या किसी राज्य में भारत का। And looking at the correlation between the two selected variables in each. उसके बाद कंपैरेटिव मेथड का अगला भाग, Therefore, comparative method essentially resembles the statistical method except that the number of cases it deals with is often too small to permit statistical methods. जो डाटा, अगर डाटा बहुत छोटा है तो वो मतलब परमिट नहीं करेगा, जो स्टैटिस्टिकल मेथड उसका परमिट नहीं होगा। मतलब छोटा सा अगर डाटा हो जाए, मतलब जो सैंपल होगा और बहुत छोटा होने से तो आप स्टैटिस्टिकल मेथड पूरा मतलब वैल्यू प्रोवाइड नहीं कर पाएगा, इसके लिए कोई दूसरा मेथड लगाना पड़ेगा। But it is necessary to understand that the comparative method is not an adequate substitute for the experimental method as in the natural sciences. तो जो कंपैरेटिव मेथड है वो सब्सटीट्यूट नहीं है एक्सपेरिमेंटल मेथड का। But this weaknesses can be minimized in a number of ways. इसका जो वीकनेस है कंपैरेटिव मेथड का वो हम बहुत तरीके से मतलब कम कर सकते हैं। जैसे कि the statistical method is the best to use as far as possible except in cases where entire political systems are being compared, then the comparative method has to be used. समझ में आया क्या? ये वाला लाइन सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है। स्टैटिस्टिकल मेथड किस फील्ड में बेस्ट होगा? जहाँ पे मतलब पूरा एंटायर पॉलिटिकल सिस्टम का हम कंपेयर करेंगे तभी, जैसे कि पूरा वर्ल्ड का, ऐसा पूरा एशिया का, ऐसा करने से कंपैरेटिव मेथड बहुत मतलब अच्छा रिजल्ट देता है। The two can also be used in combination. Combination में भी हम इस यूज कर सकते हैं comparative method and statistical method, इन दोनों को, ठीक है। द केस स्टडी मेथड और एक मेथड है जो केस स्टडी मेथड है। It is used whenever only one case.
जब कोई एक केस है, जैसे पकड़िए कुछ एक ही केस है और वो सिर्फ उस कंट्री में है, उसको एनालिसिस करना है। पकड़ लीजिए सिर्फ, सिर्फ भारत में मतलब हिमालय है, नहीं हिमालय तो नहीं होगा, हिमालय चाइना में भी है, नेपाल में भी है, ऐसा कुछ फैक्टर है जो सिर्फ भारत में अवेलेबल है, बाकी किसी जगह पे अवेलेबल नहीं है। तो उसका जो है ना केस स्टडी करेंगे तो तभी मतलब एक ही केस है तो केस स्टडी मेथड अप्लाई होगा इस केस में। तो इसका एग्जाम्पल तो फिट नहीं हो रहा है अभी। लगभग पकड़ लीजिए, आ, हमारा एक राज्य है भारत का, स्टेट आसाम, वहाँ पे मतलब एनआरसी के रिलेटेड प्रॉब्लम था। वहाँ पे कहा जाता है कि बहुत सारे लोग मतलब बांग्लादेश से वहाँ पे आ गए। तो ये वाला जो केस है, ये स्पेशल केस है आसाम का, तो उसका अगर एनालिसिस करें तो उसको केस स्टडी मेथड में डाल के करने से मतलब अच्छा होगा। उसके बाद और एक है जम्मू कश्मीर में जो पाकिस्तान की तरफ से जो चलता है, घुस घुसपैठ होता है, उसका भी केस स्टडी वो सिर्फ जम्मू कश्मीर में ही होता है भारत का, तो उसका केस स्टडी मेथड अप्लाई करने से रिजल्ट अच्छा मिलेगा हम लोगों को, ठीक है। But it is closely connected with the comparative method. तो ये जो केस स्टडी मेथड है ये भी कंपैरेटिव मेथड के ऊपर क्लोजली कनेक्टेड है। And certain types of case studies can become an inherent part of the comparative method whenever an in-depth study of a variable is needed prior to comparison with other similar ones. The scientific status of the case study method is somewhat ambiguous because science is neither generalizing nor a ground for disapproving an established generalization, but its value lies when used as a building block for making general proposition and even theory building in political science, and when a number of case studies on similar subjects are carried out. Thus, comparative and case study method have major drawbacks. तो कंपैरेटिव मेथड जो है और केस स्टडी मेथड दोनों में बहुत सारा मतलब ड्रॉबैक्स, लिमिटेशंस है। Because of the inevitable limitations of these methods, it is the challenging task of the investigator in the field of comparative politics to apply these methods in a such way as to capitalize on their inherent strengths, and they can be useful instruments in scientific political inquiry. तो जो साइंटिफिक पॉलिटिकल इंक्वायरी में ये मेथड यूज़ करना जो इन्वेस्टिगेटर है बहुत मतलब तकलीफ का है, ठीक है।
अगला जो टॉपिक है हमारा कंटेम्पोररी सिग्निफिकेंस, समकालीन महत्व। In the post war period comparative politics has passed through many phases. In each of these changes have been made and continue to be made by scholars. तो वार का बाद पोस्ट वार पीरियड जो था, पोस्ट वार मतलब world war, world war, war के बाद जो Comparative Politics है वो मेनी फेजेस में गुजरा, बहुत सारा, मतलब एक फेज से दूसरा फेज, मतलब एक स्टेज से दूसरा स्टेज, ठीक है। तो इसका जो वो कंटिन्यू किया है उसको स्कॉलर के द्वारा किया गया है। स्कॉलर मतलब विद्वान जो लोग होते हैं उनके द्वारा। Comparative Politics first focused on input side relying on political sociology. तो हम लोग पहला जो स्टेज है वो स्टेज अभी देखें, देख रहे हैं। Comparative Politics जो है वो पहले फोकस किया था इनपुट साइड पे, जो पॉलिटिकल सोशियोलॉजी के ऊपर इनपुट साइड है उसके ऊपर रिलाई करता था। Claiming that basic properties of political systems were to be understood against background information about structure and processes in societies. Thus, it was claimed that political conflict dimensions were structured according to the cleavage dimensions in the social structure. तो पहला जो फर्स्ट जो स्टेज है उसमें इनपुट के ऊपर डिपेंड करते थे, पॉलिटिकल सोशियोलॉजी का जो इनपुट है उसके ऊपर डिपेंड किया जाता था। तो दूसरा स्टेज में एक एक करके सभी स्टेज हम लोग जब पढ़ लेंगे तभी क्लियर हो जाएगा पूरा बात। द सेकेंड स्टेज जो है, in second stage modern Comparative Politics aimed at institutional analysis of variation of political systems and their constituent parts such as parties and party system on their own right. मतलब पहला जो फोकस था तो डायरेक्ट जो पॉलिटिकल सोशियोलॉजी के ऊपर था, मतलब समाज के ऊपर डायरेक्ट फोकस था, इनपुट समाज का जो इनपुट है उसके ऊपर फोकस था। फिर मॉडर्न टाइम पे क्या हुआ, सेकेंड स्टेज में इंस्टीट्यूशन के ऊपर फोकस चला आया। इंस्टीट्यूशन मतलब यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टी, पार्टी का जो सिस्टम है उस पार्टी सिस्टम पे चला आया, मतलब एज ए पार्टी इसका काम कितना कैसा है वो कंपेयर करना। Centre, central to this were crucial distinctions between different types of democracy, authori-, authoritarian rule and modern and modernizing politics, modernizing sorry यहाँ पे मॉडर्नाइजिंग होगा, and modernizing politics. तो थर्ड स्टेज में क्या हुआ, the third, the third stage Therefore implied a merger of comparative politics. Merger मतलब पकड़िए आप दो मतलब कुछ चीज़ है, पकड़ लीजिए आपका शिवसेना और बीजेपी दो पार्टी है, शिवसेना पूरा खत्म होके बीजेपी बन जा रहा है, ऐसा कुछ हुआ, मतलब बीजेपी में आ गए, शिवसेना पूरा खत्म। जैसे आसाम राज्य में हुआ था, एजीपी लगभग खत्म ही हो गया, एजीपी का सभी लोग बीजेपी में आ गए, ऐसा भी नहीं कह सकते हम। जब पूरा वो वाला आप पकड़ लीजिए दो कंपनी है, एक माइंडट्री है और एक आईटी कंपनी था माइंडट्री, सच्चा सच्चा स्टोरी है। और जो हमारा एल एन टी है, लार्सन एंड टुब्रो, तो उसका एक भी आईटी कंपनी था, वो एक्चुअली कंस्ट्रक्शन कंपनी है, उसका भी एक आईटी कंपनी था। तो माइंडट्री जो आईटी कंपनी है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, वो मतलब बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था, तो उसका शेयर भी मार्केट पे था, मतलब शेयर मार्केट पे था, स्टॉक एक्सचेंज पे था। तो वहाँ से क्या किया, एल एन टी के, एल एन टी का तो के पास तो बहुत सारा पैसे है, उन लोगों ने चुपके चुपके मतलब उनका शेयर खरीद लिया, और खरीद के मतलब जो प्रोसीजर है उसको फिलअप करके अभी मतलब 51% से ज़्यादा 67% लगभग खरीद लिया था। तो पूरा जो माइंडट्री का कंट्रोल वो एल एन टी के पास चला आया था, तो इसको आप मर्जर कह सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा मतलब थर्ड जो स्टेज है इसमें मर्जर हो गया था। Therefore implied a merger of comparative politics with public policy and political economy. जो पब्लिक पॉलिसी है उसके और पॉलिटिकल इकोनॉमी के बीच में मर्जर हो गया था थर्ड स्टेज में। Attempting to understand what different political system does, policy inputs. तो डिफरेंट पॉलिटिकल सिस्टम में कैसे पॉलिसी बनाया जा रहा है and actually accomplish policy outcome, उसका पॉलिसी का इनपुट क्या है और पॉलिसी का रिजल्ट क्या है। This led to comparative public policy. इसको हम कंपैरेटिव पब्लिक पॉलिसी भी कह सकते हैं। पब्लिक पॉलिसी जो होता है उसके ऊपर उसका कंपैरिजन करना। तो अभी यही कॉन्सेप्ट चल रहा है थर्ड स्टेज का, ठीक है। Today we have more than 160 politics polities known as third world. तो अभी था 160 पॉलिटीज है थर्ड वर्ल्ड में, and there is as yet no agreement about the taxonomy of third world politics. तो कोई एग्रीमेंट नहीं है इन थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज का जो पॉलिटिक्स है उसका टेक्सोनॉमी के ऊपर। No doubt much future comparative research will focus on the set of non democratic regimes in order to set out how they vary along a few basic dimensions. तो अगला जो टॉपिक है इसका ही भाग है। A major development of contemporary significance is the emergence of comparative analysis of public policy और political economy which has since the mid 1970s added a new dimensions to comparative politics. अभी हम लोगों ने जो थर्ड स्टेज में जो देखा, जो इमरजेंस हुआ था पब्लिक पॉलिसी का एनालिसिस करना और पॉलिटिकल इकोनॉमी का इन 1970s में, इसके वजह से ही एक नया रूप आया कंपैरेटिव सिग्निफिकेंस का, कंटेम्पोररी सिग्निफिकेंस का, जो समकालीन महत्व है उसका एक नया रूप आया, न्यू डायमेंशन आया Comparative Politics का। To the extent that it focus on the output और outcome side of the black box of the political system, there is continuity from the past. तो हम लोग इसका जो फोकस है वो फोकस है जो पॉलिसी है उसका आउटकम के ऊपर, जो black box of the political system है उसका आउटकम के ऊपर, और ये कंटिन्यूसली चला रहा था बहुत पुराना टाइम से। The difference is a shift from grand comparative theory of political development and problems of modernization to a much narrower field of concentration, namely the state and its central role in development. The change is the form meta-analysis to meso-analysis. तो यहाँ पे जो मेटा एनालिसिस है, मेटा मतलब छोटा, छोटा सा कुछ एनालिसिस करना, मेटा डायरेक्ट किसी एक टॉपिक का, और मेसो मतलब लार्ज स्केल, ठीक है। तो चेंज हो गया मेटा से मेसो एनालिसिस के ऊपर, which focuses upon the linkage between definition of problems, setting of agendas, decision making and implementation processes. It has given comparative politics a more specific problem solving and policy orientation. तो इसके वजह से जो Comparative Politics है ये मोर स्पेसिफिक हुआ, प्रॉब्लम सॉल्विंग हुआ और पॉलिसी ओरिएंटेशन हुआ इसके वजह से। Comparative Politics remains multidisciplinary, तो बहुत सारा मतलब इसके अंदर डिसिप्लिन मतलब बहुत सारा टॉपिक सब टॉपिक कह सकते हैं इसके अंदर है। मल्टी डिसिप्लिनरी, मल्टीपल, मल्टीपल डिसिप्लिन है Comparative Politics के अंदर, but has moved away from sociology and closer to economics. यही ये वाला जो टॉपिक है, जो समाज का सोशियोलॉजी मतलब समाज को स्टडी करने को सोशियोलॉजी कहा जाता है, तो सोशियोलॉजी को छोड़ के जो अर्थ विज्ञान है उसके तरफ ज़्यादा क्लोज हो गया।
Comparative actually economy depends करता है, मतलब इकोनॉमी चाहिए ही सबको, तो इकोनॉमी अर्थविज्ञान नेसेसरी है, इसलिए सोशियोलॉजी के साथ साथ सोशियोलॉजी पहले पूरा सोशियोलॉजी के ऊपर डिपेंड था, सोसाइटी के ऊपर, उसके बाद धीरे धीरे करके इकोनॉमी के, के क्लोज हो गया comparative politics. It also signals a return to more normative concerns rather than a constant emphasis upon scientific methods. It also re-established a link between academic political science as a practitioner of public administration. ये भी also link कर किया इसने एकेडमिक जो पॉलिटिकल साइंस है उसके साथ जो प्रैक्टिस करते हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, उनको, उनका जो लिंक है उसको री एस्टैब्लिश किया, यही Comparative Politics। ठीक है, यहाँ पे ही हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। तो यूनिट नंबर वन ख़त्म हो गया है हमारा। और आज से मतलब अभी तो एग्ज़ाम आ रहा है, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी एट अगस्त से शायद आप लोगों का एग्ज़ाम है, तो उससे पहले सभी कोर्स समाप्त किया जाएगा। और अभी हम लोग इस यूनिट वन के जो बुक के क्वेश्चन है IGNOU का, वो सब देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, what is contemporary politics, briefly analyse its evolution and as a sub discipline. तो इसका जो Evolution हुआ है, Comparative Politics क्या है, पहले लिखिए, इंट्रोडक्शन लिखिए, Comparative Politics लिखिए, फिर लिखेंगे आप ब्रीफली उसका जो Evolution अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा कैसे Evolution हुआ था, तो उसके बारे में लिखेंगे। अगला जो क्वेश्चन है, analysis the strengths and weakness of comparative method. वही जो कंपैरेटिव मेथड जो है हम लोगों ने सेकंड इंट्रोडक्शन और Evolution के बाद जो किया, उसका स्ट्रेंथ एंड वीकनेस लिखना है आप लोगों को। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन जो है वो है evaluate the contemporary significance and contribution of the comparative method. तो कंटेम्पोररी सिग्निफिकेंस जो है, कंटेम्पोररी सिग्निफिकेंस अभी हम लोगों ने किया, जो समकालीन महत्व है उसको, और कंट्रीब्यूशन क्या है कंपैरेटिव मेथड का, उस कंपैरेटिव मेथड का थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन लिखना है आपको। और हम लोग पास्ट सिक्स ईयर अटेम्प्ट्स का क्वेश्चन भी देख लेते हैं क्या क्या आया था। तो पास्ट सिक्स ईयर यहाँ पे जून 2021 से लेकर दिसंबर 2018 तक, इसमें सिर्फ दिसंबर 2020 में एक क्वेश्चन आया है और दो क्वेश्चन आया है लास्ट सिक्स अटेम्प्ट्स पे। पहला जो क्वेश्चन है वो है examine the contemporary significance and the contribution of the comparative method in the political science. Contemporary significance वही हमारा तीन नंबर जो क्वेश्चन है वही डायरेक्ट है यहाँ पे। और जून 2020 में जो आया है वो है define comparative politics and analyse its evolution as a sub discipline in political science. यही हमारा क्वेश्चन IGNOU का बुक का क्वेश्चन पहले वाला है, डायरेक्ट क्वेश्चन आया है दोनों के दोनों। और एक इम्पोर्टेंट बात है, ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर मैं हाँ, यहाँ पे आप लोगों को ऐसे समझा के दे रहा हूँ कहाँ से लिखना है, हमारा स्लाइड से ही आप लिख सकते हैं। और हमारा जो बुक रिलीज़ होगा तो उस बुक में उस बुक का पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। और उस अभी तो मतलब क्या है, जो हार्ड कॉपी है वो अवेलेबल कर पाते कर पाते और आप लोगों को पहुँचते पहुँचते तो एग्ज़ाम आ जाएगा, पूरा हो जाएगा उससे पहले, लेकिन आप लोगों के लिए कब पढ़ेंगे तो एक इशू रहेगा। इसलिए हम मैंने एक डिसीजन लिया है, हर मतलब पेपर अलग-अलग करके M P S one, M P S two, M P S three, M P S four करके उसका पी डी एफ बुक भी ई बुक अवेलेबल करवा दे दूँ, दे दूँगा व्हाट्सअप में, और आप लोग वहाँ से ख़रीद सकते हैं, ज़्यादा कॉस्ट नहीं रहेगा बहुत। और आप प्रिंट भी कर सकते हैं और मोबाइल पे भी रीड करके एग्ज़ाम दे सकते हैं। और उस जो बुक है उसमें IGNOU का भी क्वेश्चन का सॉल्व आंसर मिलेगा, और पास जो यहाँ पे तो सिक्स अटेम्प्ट करवा रहा हूँ, उस बुक में पास सेवन अटेम्प्ट का सॉल्व आंसर रहेगा पूरा, फिर फाइव हंड्रेड वर्ड में कैसे लिखना है ऐसे ही, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि हमारा जो बुक है वो इलेवन अगस्त से पहले लॉन्च हो जाए, तभी बहुत मतलब आप लोगों को भी अच्छा होगा एग्ज़ाम के लिए। तो यहाँ पे ही आज का कक्षा ख़त्म करते हैं और जुड़े रहिए India Ebook के साथ, ठीक है। जय हिंद, जय Bharat and God bless you all.